दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है एक बार फिर से मछली पालन के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे से मछली पालन कर रहे होंगे। जैसे कि ठंडी के दिन बहुत ही नज़दीक है अब, तो अपने तालाब की तैयारी आपने कर ली होगी, चूने का छिड़काव ज़रूर कर लिया होगा। तो ठंडी के दिन जैसे कि आ रही है तो उसी से जुड़ी एक मछली के बारे में आज हम बात करेंगे कि उस मछली का पालन कैसे करें। वो मछली है सिल्वर कार्प और इसे आप ठंडी के दिनों में भी पालन कर सकते हैं, क्योंकि सिल्वर कार्प जो है वो विदेशी मछली है और विदेश का जो वातावरण है ठंडी वाला वातावरण है, इसी कारण इसका रहन सहन जो है और बढ़वार जो है वो ठंडी के दिनों में भी अच्छी होती है सिल्वर कार्प मछली की। तो आज के इस वीडियो में हम पूरा बात करेंगे silver Carp machli Palan के ऊपर कि कैसे इसका पालन करना है, कितना सीड हम स्टॉक करके अच्छा मुनाफा ले सकते हैं, इसे भोजन में हम क्या दें, इसका बढ़वार कैसा है, बाज़ार में इसका डिमांड क्या है, रेट क्या मिलता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। दोस्तों अगर आपको सिल्वर कार्प मछली का बीज चाहिए होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सिल्वर कार्प दक्षिणी पूर्वी एशिया की मछली है, विदेशी मछली है। इसे हम ग्रास कार्प और कॉमन कार्प के साथ पालन करते हैं। इसका शरीर का रंग जो होता है दोस्तों सिल्वर कलर का होता है, सिल्वर रंग का होता है, चांदी के रंग का, इसलिए इसे हम सिल्वर कार्प बोलते हैं। और यह मछली दिखने में बिग हेड मछली की तरह होती है। इसका शरीर का बनावट बिग हेड मछली की तरह होता है, लेकिन बिग हेड मछली का कलर थोड़ा पीला टाइप का होता है और इसका सिल्वर होता है। दोस्तों शुरुआत करते हैं तालाब से। तो सिल्वर कार्प मछली के लिए आपके पास आधे एकड़ से लेकर एक एकड़ या एक एकड़ से बड़ा तालाब हो तो वो अच्छा माना जाता है silver Carp machli Palan के लिए। लेकिन अगर आपके पास आधे एकड़ से भी छोटा तालाब है, दस हज़ार स्क्वायर फीट का तालाब है, तो उसमें भी आप सिल्वर कार्प मछली का पालन अन्य मछलियों के साथ यानी कॉमन कार्प और ग्रास कार्प के साथ सफलतापूर्वक कर सकते हैं। दोस्तों इसके भोजन के बारे में बात करें तो सिल्वर कार्प का मुख्य भोजन जो होता है तालाब में वो फाइटोप्लैंक्टन होता है और गले सड़े जलीय पौधे होते हैं। दोस्तों इसे आप भोजन में कमर्शियल फीड भी दे सकते हैं या घर पर बनाकर इसे आप भोजन दे सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि इसे फाइटोप्लैंक्टन बहुत ही अच्छा लगता है, तो तालाब निर्माण के बाद या आपके पास तालाब है उसमें सिल्वर कार्प मछली का पालन करना है तो उसमें पहले गोबर का छिड़काव ज़रूर करें, जिससे मछलियों के लिए फाइटोप्लैंक्टन और जूम प्लैंकटन का निर्माण हो जाएगा सिल्वर कार्प मछली के लिए, तो उसे ये खाकर बढ़ेगी। तो सिल्वर कार्प मछली पालन करने से पहले तालाब की तैयारी कर ले, उसमें गोबर डालकर उसे पानी चला दीजिए, जिसमें मछलियों के लिए भोजन तैयार हो जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि एक एकड़ के तालाब में हम सिल्वर कार्प मछली का कितना बच्चा स्टॉक करें। यह बहुत ज़रूरी पॉइंट है, इसे ध्यान से सुनिएगा।
तो सिल्वर कार्प मछली का जब भी आप पालन करेंगे तो इसे अन्य तीन मछलियाँ या चार मछलियों के साथ इसका पालन आप कर सकते हैं। जैसे कि इसके साथ अन्य विदेशी मछली जो है ग्रास कार्प और कॉमन कार्प का पालन कर सकते हैं, जिससे यह तीनों तीन लेयर में रहेगी। जैसे कि ग्रास कार्प बीच में रहती है, सिल्वर कार्प सबसे ऊपर रहेगी और तली में आपकी कॉमन कार्प मछली रहेगी। तो इसे कभी भी अकेला पालन न करें तालाब में, जब भी पालन करें तो इनके साथ इन तीन मछलियों का पालन करें। तो आप एक एकड़ के तालाब में 2000 से लेकर 2500 तक सिल्वर कार्प मछली का सीड स्टॉक कर सकते हैं, जब आप इसका पालन ग्रास कार्प और कॉमन कार्प के साथ करते हैं। दोस्तों, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि कोई भी मछली का जो बढ़वार होता है, एक तालाब में एक लेयर की दो तीन मछलियाँ अगर आप रख देते हैं तो मछलियों का विकास नहीं होता है। एक लेयर में रहने वाली भारतीय मछलियाँ जो है, जैसे कि कतला, तो अगर आप एक तालाब में सिल्वर कार्प, कतला और साथ में बिगहेड भी डाल देते हैं तो इन तीनों में से कोई भी मछली विकास नहीं करेगी। तो आपको हमेशा करना है कि सिल्वर कार्प मछली का पालन अकेले करें, यानी ऊपर का लेयर में दूसरा मछली नहीं होना चाहिए। बीच के लेयर में ग्रास कार्प रख सकते हैं, नीचे के लेयर में कॉमन कार्प। तो अगर आपको सिल्वर कार्प का अच्छा बंटवार चाहिए तो ऊपर के लेयर का बस सिल्वर कार्प ही होना चाहिए, नहीं तो आपको बिगहेड डालना है और नहीं कतला अपने तालाब में डालना है। दोस्तों, ऐसा इसलिए नहीं करना है क्योंकि कतला होती है या बिगहेड होती है या सिल्वर कार्प, तीनों एक ही लेयर में रहती है और वहीं अपना भोजन तलाश करती है। जब एक लेयर की तीन मछलियाँ रहेंगी तालाब में तो एक तो कम भोजन करेंगी, भोजन के लिए बहुत ज़्यादा उन्हें परेशानी होगा और उनका बढ़वार नहीं होगा। तो एक लेयर की एक ही मछली किसी भी मछली के प्रजाति का आप रखें। दोस्तों, अगर बात करें सिल्वर कार्प मछली का बढ़वार की, तो इसकी बढ़वार जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बहुत ही अच्छा इसका बढ़वार है। यह एक वर्ष के पालन में तीन केजी से लेकर चार केजी तक बहुत ही आसानी से हो जाती है। दोस्तों, अगर बात करें बाजारू मांग की, तो इस मछली का मांग बहुत अच्छा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक बिगहेड मछली होती है, तो उस मछली के मुकाबले इसका बढ़वार और इसका मांग बहुत अच्छा है। बहुत सारे इलाकों में बिगहेड मछली को जो है वो बैन किया गया है, उसके बहुत सारे कारण हैं। तो आप बिगहेड मछली का पालन ना करके सिल्वर कार्प मछली का पालन करते हैं तो आपको बहुत लाभ होगा। दोस्तों, अगर बात किया जाए सिल्वर मछली के रेट की, तो इसका रेट उतना अच्छा तो नहीं मिलता, लेकिन बहुत सारे इलाकों में सौ रुपया से लेकर एक सौ बीस रुपये तक बहुत ही आसानी से सिल्वर कार्प मछली सेल हो जाती है, क्योंकि इसका बढ़वार एक साल में दो केजी से लेकर तीन केजी चार केजी तक हो जाता है। इसलिए आप इसका पालन बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों, अगर आपको सिल्वर कार्प मछली का बीज चाहिए या मछली पालन की संपूर्ण ट्रेनिंग चाहिए, मछली पालन अगर आपको सीखना है तो आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। हम आपको ट्रेनिंग के लिए बहुत अच्छा व्यवस्था देंगे। फिशरीज़ एक्सपर्ट्स आपको ट्रेनिंग देंगे जिन्होंने फिशरीज़ से पीएचडी कर रखा है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मछली पालन से जुड़ी जानकारी हमारे चैनल पे हमेशा आती रहती है। धन्यवाद।